हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? Welcome to Shiksha Dham. आज इस वीडियो का बनाने का पर्पस है, काफ़ी टाइम से मैंने वीडियो भी नहीं डाला, काफ़ी बच्चों का डिमांड भी है कि सर हमें फिफ्थ सेमेस्टर b.com program में फिफ्थ सेमेस्टर में हमें क्या सब्जेक्ट चूज़ करना चाहिए, एक बार थोड़ा सा गाइड कर देंगे तो हमारे लिए थोड़ा हेल्पफुल होगा और उसी के हिसाब से हम आगे प्लानिंग करेंगे। और ये जो क्वेरी बच्चों का था ये जेन्युइन और ये मुझे बताना भी था। तो आज जो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, क्या डिस्कस करेंगे कि हमें फिफ्थ सेमेस्टर के अंदर क्या सब्जेक्ट चूज़ करना चाहिए, क्या सब्जेक्ट्स मिलेंगे और उसकी स्टडी कैसे स्टार्ट करनी है। फोर्थ सेमेस्टर में आप सभी ने देखा ऑफलाइन एग्जाम हुआ, तो डेफिनेटली फिफ्थ सेमेस्टर में भी ऑफलाइन एग्जाम होगा और उसको मद्देनज़र रखते ही उसी के हिसाब से प्लानिंग करोगे। जो प्रॉब्लम, जो परेशानी आपने फोर्थ सेमेस्टर में महसूस किया, फील किया कि अब वो गलती हम आगे नहीं करेंगे, इसलिए मैं फटाफट से ये वीडियो आपके लिए लेके आया हूँ। तो चलिए ज़्यादा डिले ना करते हुए, आपका semester 5, अगेन मैं कह रहा हूँ ये b.com program का है, ऑनर्स का मैं अलग से स्पेशली बनाऊंगा, ठीक है। तो b.com program के अंदर क्या है, आपको ना चार पार्ट में चार सब्जेक्ट्स हैं आपके, चार सब्जेक्ट मिलेगा। पहले क्या था, दो कोर सब्जेक्ट हुआ करते थे और दो आपके इलेक्टिव हो गए, या एक इलेक्टिव और एक स्किल एनहांसमेंट का होता था जो आप कर चुके। दो कोर में आपको चॉइस नहीं मिलता था, जैसे कि आपका कॉस्ट और अकाउंट्स में चॉइस नहीं था कंपलसरी, बाकी आपके चॉइस इधर उधर, वो तो आपको पता है। पांचवें सेमेस्टर में आपको हर एक चीज में चॉइस दी गई है। तो आपके जो है एक डिसिप्लिन स्पेसिफिक इलेक्टिव है, दूसरा भी डिसिप्लिन स्पेसिफिक इलेक्टिव है, स्किल एनहांसमेंट है और जनरल इलेक्टिव है। इसका मतलब इस पांच सब्जेक्ट में से कोई एक सब्जेक्ट चूज करना है, इस चार सब्जेक्ट में से कोई एक सब्जेक्ट चूज करना है, इस दो सब्जेक्ट्स में से कोई एक सब्जेक्ट चूज करना है और इस चार सब्जेक्ट में से कोई एक सब्जेक्ट चूज करना है। मैं सारी चीजें बता देता हूं आपको कौन सा चूज करना चाहिए और कौन-कौन सा मिलेगा। पहली बात, हम पहले वाले पॉइंट को एक करके समझते हैं। सर इसमें से अब दो चीजें हैं यहाँ पे, बच्चे दो तरीके के हैं। अगर मैं बात करूं तो du के जो स्टूडेंट अब ये वीडियो देख रहे हैं वो दो तरीके के बच्चे, इनफैक्ट मैं तीन पार्ट में बांट देता हूं। एक होगा sol का स्टूडेंट, एक होगा ncweb का, और एक फाइनली हो सकता है रेगुलर का भी देखिए। बाकी रेगुलर के तो फॉर्म भरवाए जा चुके होंगे। sol के स्टूडेंट को आपको चॉइस बड़ा लिमिटेड मिलेगा हर कॉलेज में। देखो वैसे तो du ने कहा है कि हम ये सब्जेक्ट में से एक दे सकते हैं, लेकिन du हर बार क्या करता है कि वो सब्जेक्ट अपनी मर्जी से ही आपको देगा और चार की जगह पे पांच की जगह पे पांच ऑप्शन ना देके कोई दो दे दे ऑप्शन, या एक ही ऑप्शन कंपलसरी कर दे, या तीन ऑप्शन दे दे, ऐसा हो सकता है। तो सबसे पहले आपके पांच भले ही है, लेकिन जो आपको du प्रोवाइड करेगा, जो आपके पोर्टल में जो आपको दिखेगा, उन्हीं में से चूज करना है। नॉन कॉलेज में भी सेम रहेगा, रेगुलर में पहले ही बता देंगे हमारे पास ये फैकल्टी अवेलेबल है और उसी के हिसाब से आपको दिया जाएगा।
तो इसके अंदर देखते हैं हम एक एक करके मैं डिस्कस करूंगा ताकि आप सेलेक्ट करने बैठो तो आपको पता चल जाए इसके अंदर क्या पढ़ना है। पहला मेरा है HRM। HRM human resource management है आपका। इसके अंदर क्या करते हैं, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के अंदर हम किसी भी एम्प्लॉय को कैसे भर्ती रिक्रूट किया जाए ये सब होता है। बेटर सब्जेक्ट है, पढ़ सकते हो। प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग, ये इकोनॉमिक्स है, कई बार नाम नहीं समझ में आता तो ये इकोनॉमिक्स है। ऑडिटिंग और कॉर्पोरेट गवर्नेंस है ये। ऑडिटिंग आप लोगों ने अभी तक नहीं पढ़ा, अकाउंट्स को किस तरीके से चेक किया जाता है तो थोड़ा सा टफ हो जाता है ये लोगों के लिए, तो ऑडिटिंग थोड़ा टफ मैं बोलूंगा आप लोगों के लिए। फाइनेंस रिपोर्टिंग, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के अंदर क्या आ जाता है, सारा वही कैश फ्लो आ जाएगा, रेशियो आ जाएगा आपका, सेबी से रिलेटेड आ जाएगा, तो बहुत सारे रिपोर्टिंग कि हम रिपोर्टिंग कैसे कैसे करें, तो ये पूरा प्रैक्टिकल है, ठीक है। डॉक्यूमेंट मैनेजमेंट, ये आपका आईटी सब्जेक्ट हो गया, जैसे टोपोलॉजी आ जाएंगे इसके अंदर कि आईटी में किस तरीके से हम डेटाबेस को मैनेज करते हैं, तो वो सारा। तो ये चार सब्जेक्ट है, आपको जो भी मिले तो सर हमें कौन सा लेना चाहिए, तो अगर आपको मिलता है तो मैक्सिमम चांसेस है कि आप इसमें से एचआर लोगे, एचआरएम लोगे और प्रिंसिपल मार्केटिंग ले सकते हो, इकोनॉमिक्स और एक ऑडिटिंग ले सकते हो। फाइनेंशियल रिपोर्टिंग लेना चाहो तो आपको दे रखा है तो लेना ही पड़ेगा, नहीं तो अदरवाइज आपके इसके अंदर क्या रहता है आपको देखो ट्यूशन पढ़ने की बात, कोचिंग की भी बात आती है कि हम सेल्फ स्टडी भी करें। ये तीनों सब्जेक्ट सेल्फ स्टडी से हो सकता है, इसके लिए आपको ट्यूशन की जरूरत पड़ेगी और इसके लिए भी पढ़ सकती है। ये था पहला, पहला कोई भी चूज करेंगे तो सर हमें कौन सा चूज करना है, अगर मैं होता पर्सनली तो मैं एचआरएम चूज कर लेता, जो कि थोड़ा इंटरेस्टिंग भी और आगे एमबीए में हेल्प मिलेगा। एमबीए जब करोगे ना तो एमबीए में इस सब्जेक्ट का हेल्प मिलता है, तो इसलिए दूसरे में आ जाते हैं सर। दूसरे के अंदर एक है फाइनेंशियल मैनेजमेंट, एक है जीएसटी, एक है ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट, एक है इंडस्ट्रियल लॉ। सारे सब्जेक्ट अपने आप में बे-, बेहतरीन सब्जेक्ट दिए गए, मुझे समझ में नहीं आया इसमें ऑप्शन क्यों दिया। अब sol के अंदर, रेगुलर के अंदर, नॉन में हो सकता है कि वो दो ही सब्जेक्ट दे, तो मैं बता देता हूं कि इस सब्जेक्ट में क्या है। फाइनेंशियल मैनेजमेंट के अंदर हमें क्या सिखाया जाता है कि हम फंड को कैसे मैनेज करेंगे। जीएसटी, सारे जो जीएसटी आपने सुना है, जीएसटी एक्ट जो है हमारा, उसके सारे rule and regulation, penalty, fine सब पढ़ना होता है। ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट, कैसे एम्प्लॉय को ट्रेनिंग दिया जाता है, उसके स्किल को कैसे एनहांस किया जाएगा, वो हम इसमें पढ़ने के मिलेगा। इंडस्ट्रियल लॉ, इंडस्ट्रियल लॉ में कितना वेजेस होना चाहिए, कितना लेबर होना चाहिए, वो सारा आ जाता है हमारा किसमें, इंडस्ट्रियल लॉ के अंदर आ जाता है। किसी को इतना वेजेस होना चाहिए, बोनस होना चाहिए, ग्रेजुएटी, उससे रिलेटेड। तो सर हम कौन सा लें और कौन सा हमारे काम आएगा? देखिए मैं सबसे बड़ा हैरान तो इस बात को परेशान हूं, ये दोनों एक में नहीं देना चाहिए थे। इन दोनों सब्जेक्ट में तो चॉइस ही नहीं होना चाहिए क्योंकि ये दोनों बेस्ट है अपने आप में। फिर भी यहाँ पे दो तरीके के बच्चे हो सकते हैं, एक जिसे सिर्फ ग्रेजुएशन ही ग्रेजुएशन करनी है, उसके बाद कुछ भी नहीं करना, तो मैं कहूँगा कि भाई अगर आपने ग्रेजुएशन करना है तो आप कोई भी थियोरेटिकल सब्जेक्ट पढ़ के आप अपना ग्रेजुएट हो जाइए।
अब कोई बोलता है सर ग्रेजुएट ग्रेजुएशन के बाद हम एमबीए करेंगे, ग्रेजुएशन के बाद सर हम एमकॉम करेंगे, ग्रेजुएशन के बाद हम सीए करेंगे, कोई भी और अदर प्रोफेशनल कोर्सेज करेंगे। मतलब सिंपल है, अगर ग्रेजुएशन के बाद आपको एजुकेशन आगे टू बी कंटिन्यू करना है तो you should take FM, financial management. क्यों कह रहा हूं मैं ऐसा? क्योंकि आप एमकॉम करेंगे वहां फाइनेंशियल मैनेजमेंट आएगा, आप एमबीए करेंगे फाइनेंशियल मैनेजमेंट आएगा, आप सीए करेंगे फाइनेंशियल मैनेजमेंट आएगा। हर प्रोफेशनल कॉमर्स से रिलेटेड कोर्स की बात कर रहा हूं, हर प्रोफेशनल में आपको फाइनेंशियल मैनेजमेंट आएगा। वहां पे एमकॉम के अंदर, एमबीए के अंदर आपको ऐसा कोचिंग नहीं मिलेगा, तो वहां पे आपको सेल्फ ही पढ़ना पड़ता है ज़्यादा से ज़्यादा। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा फाइनेंशियल मैनेजमेंट। जीएसटी बहुत इंपॉर्टेंट है, रियल लाइफ में भी ना काफ़ी इसका टाइम आता है, लेकिन अब चॉइस है तो अगर मैं इन दोनों में से देखूं तो हमें फाइनेंशियल मैनेजमेंट लेना चाहिए, क्योंकि जीएसटी इसलिए मैं मना कर रहा हूं, रीजन सर जीएसटी क्यों ना ले, जीएसटी अमेंडेड सब्जेक्ट है, आप अभी पढ़ भी लोगे और आगे एमकॉम में जीएसटी आता तो वो बदल चुका होगा, आप अभी पढ़ भी लोगे एमबीए में करोगे तो बदल चुका होगा, तो दोबारा ही पढ़ना है आपने, एफएम कभी चेंज ही नहीं होता। तो इसलिए सिर्फ मैं बोल रहा हूं कि जो चीज़ पढ़ा है आगे हमारा यूज तो हो जाए एटलीस्ट, ठीक है ना। ट्रेनिंग डेवलपमेंट, जिसको आगे ग्रेजुएशन के बाद कोई और फील्ड ही चेंज कर देना है, ग्रेजुएशन के बाद कुछ नहीं करना, वो ये कर सकते हैं, इंडस्ट्रियल लॉ कर सकते हैं, सिंपल सी बात है। मैं अपनी जगह पे बोलूंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे du के अंदर रेगुलर कॉलेज में तो कुछ को बोलते हैं भाई एफएम मिलेगा और कुछ नहीं मिलेगा, और sol के अंदर भी शायद आपको एक दो ऑप्शन दे और एफएम कंपलसरी कर दे, वो डिपेंड करता है, ठीक है। तो दो सब्जेक्ट चूज कर लिए। तीसरा आता है स्किल एनहांसमेंट। स्किल एनहांसमेंट में है एक पब्लिक पर्सनल फाइनेंस, एक है एंटरप्रेन्योरशिप। एंटरप्रेन्योरशिप का मतलब होता है ऑनर किस तरीके से बनते हैं, ये सारी चीजें बताया जाता है। और पर्सनल फाइनेंस के अंदर क्या होता है हमारा, ये थोड़ा सा टफ है, इसे कोई मत लेना, मतलब मेरा कहने का मतलब है कि पहले देख लेना फिर लेना। इसके अंदर आपका अकाउंट्स भी आ जाएगा, इसके अंदर टैक्स भी आ जाएगा, इसके अंदर आपका एफएम भी आ जाएगा। तो काफ़ी सारे सब्जेक्ट को कंबाइन करके कि पर्सनली किसी को फाइनेंस किया जाए तो कैसे, ये ये बिना कोचिंग के नहीं होगा, बहुत परेशान हो जाओगे, इसका कोई कोचिंग भी नहीं मिलने वाला जल्दी से, थोड़े टाइम बाद होगा जैसे जैसे ये बच्चे लेना शुरू करेंगे। तो इसके अंदर आप एंटरप्रेन्योरशिप ले सकते हो। अगला है जनरल इलेक्टिव, इसमें भी एचआरएम आ गया सर, पहले भी एचआरएम है, तो वो du वाले देखेंगे कि अगर इसने यहाँ एचआरएम लिया यहाँ पे कंपलसरी नहीं करेंगे। तो एचआरएम अगेन वही है। बेसिस ऑफ अकाउंट, फिर से बेसिस ऑफ अकाउंट के अंदर आपके थोड़े छोटे छोटे फंडामेंटल कॉन्सेप्ट आ जाते हैं और थोड़े अदर अकाउंटिंग के आ जाते हैं। मार्केटिंग, बिजनेस एथिक्स, अगर मेरे से कोई पूछता है तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप इसमें से ये सब्जेक्ट लीजिए जो आपके आगे काम आता है। मार्केटिंग बहुत जरूरी है आज के टाइम पे, मार्केटिंग। बिजनेस एथिक्स भी आप ले सकते हो और एक एचआरएम ले सकते हो, प्रायोरिटी पे आपको ये रखना है। तो लो जी, अगर मेरे से प्रायोरिटी पूछो तो नंबर वन पे मैं प्रायोरिटी इसको दूंगा, नंबर दो के इसमें से ये मैं प्रायोरिटी पे रखता हूँ, नंबर तीन पे मैं इसको प्रायोरिटी पे रखूंगा, नंबर चार पे मैं अगर इसमें से चॉइस हो रहा है क्योंकि एचआरएम यहाँ चूज कर लिया तो नंबर चार पे मैं मार्केटिंग को प्रायोरिटी पे रखूंगा। तो ये था आपका semester 5 के अंदर जो आपको सब्जेक्ट चूज करना है।
मैं बहुत ही जल्द 20 तारीख का मैंने अनाउंसमेंट किया हुआ है, 20 से आप सभी ने पढ़ा भी है, देखा भी है, तो 20 से मैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट का बैच भी स्टार्ट करने जा रहा हूँ। सर बैच जो फाइनेंशियल मैनेजमेंट का स्टार्ट होगा, यूट्यूब पे भी क्लासेस डलेंगे और लाइव क्लासेस भी होगा। अगेन यूट्यूब और लाइव क्लास में डिफ्रेंशिएट होगा क्या कुछ? कॉन्सेप्ट वाइज कोई डिफ्रेंशिएट नहीं है। हाँ, आपको एप्लीकेशन पे एक सिस्टमेटिक तरीके से सारी चीज़ें मिल जाएंगी, सारी क्लासेस मिल जाएगी, सारी क्लासेस अरेंज हो जाएंगी, सारी चीज़ें मिल जाएगी आपको कहाँ पे? यूट्यूब पे, सॉरी एप्लीकेशन पे। यूट्यूब पे आपके क्वेश्चंस कराए जाएंगे, कॉन्सेप्ट कराए जाएंगे, वो भी सारी चीज़ें जैसे हम पढ़, पहले पढ़ते आए थे वही पढ़ेंगे। बस एप्लीकेशन पे इस बार मैं बुक जो है अलग-अलग, जो मैं अपनी खुद की बुक इस बार प्रिंट करने जा रहा हूँ, उस बुक के सारे क्वेश्चंस भी कराए जाएंगे और साथ के साथ 10 ईयर भी पूरा सॉल्व कराया जाएगा। अभी हम मैं क्यों बैच स्टार्ट कर रहे हैं सर, अभी तो आज तो एग्जाम हुआ है, अभी कैसे बैच स्टार्ट कर रहे हो इतने जल्दी? देखो हमारे पास टाइम अवेलेबल है जुलाई, जून गया, जुलाई मान लेते हैं, जून के तो ऐसे ही निकल जाएगा, 20 को तो मैं स्टार्ट करूंगा, तो जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर में पेपर हो जाना है आपका, या दिसंबर में हो जाना है। तो हमारे पास अल्टीमेटली 5 महीने हैं। हम 3 दिन हफ्ते में क्लास लेंगे और 3 दिन 5 महीने तक धीरे धीरे स्लो स्टडी करके बहुत बेहतर तरीके से कर सकते हैं। वो वाली कहानी नहीं आएगी कि 2 दिन में हम 4 चैप्टर खत्म कर रहे हैं, 5, तो उसमें देखो आप भी फील कर लिया होगा एग्जाम में कितनी प्रॉब्लम होती है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट पार्ट के अंदर। तो ये थे आपके b.com program के जो सब्जेक्ट आपको चूज करने हैं, तो आप चूज करिए फटाफट। जिन बच्चों को एनरोल करना है एप्लीकेशन डाउनलोड करिए और वहाँ पे एनरोल भी कर सकते हैं। फीस क्या स्ट्रक्चर होगा, देखो मैं तो ज़्यादा मैं बिलीव करता हूँ कि काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट भी हैं जो फाइनेंशियली वीक है, जो फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा वीक है, कुछ नहीं मतलब कि, तो वो यूट्यूब पे फ्री में क्लासेस लो, कोई आपसे पैसे नहीं चार्ज कर रहा। दूसरा, जो बच्चे कहते हैं सर हम तो थोड़ा पे करके एक सिंक्रोनाइज लाइव क्लास के अंदर टेंटेटिव लेंगे, आपसे डाउट पूछेंगे, क्वेरी पूछेंगे लाइव क्लास में, फीस बहुत नॉमिनल से रखा हुआ है और फीस रखा हुआ है मैंने सेवन डबल नाइन रुपीज़ का इस बार फीस रखा है, पूरे कोर्स का फीस है ये, इसमें कोई ऐसा नहीं है कि सर आप आधा कराओगे हर महीने का होगा, नहीं, पूरे कोर्स का फीस रहेगा। लाइव क्लासेस चलेगी हफ्ते में 3 दिन, या तो एम डब्ल्यू एफ हो सकता है, टी टी एस हो सकता है। क्लास की टाइमिंग भी बता दी जाती है। क्लास मैं 7:30 लूँगा मॉर्निंग में, या सेवन ओ क्लॉक मॉर्निंग की क्लास रहने वाली है। सुबह सुबह आप तैयार रेडी रहना कि स्टार्ट करेंगे। सर यूट्यूब पे कब डलेगी क्लासेस? यूट्यूब पे क्लासेस डलेगी वो जब हम मॉर्निंग की क्लास रिकॉर्ड करते हैं तो उसको 2-3 दिन डिले रहता है, जैसे कि आपने पहले भी देखा था। तो चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। आपको यही छोटी सी जानकारी देनी थी जो कि मैंने आपको दी है।